हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको हैदराबादी स्टाइल chicken dum pulao बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप pulao बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और जो चावल हैं एकदम खिले खिले नरम बनेंगे और चिकन देखिए एकदम सॉफ्ट और जूसी चिकन बनेगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो चिकन लिया है जिसको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और पीसीज मैंने थोड़े बड़े बड़े रखे हैं इसके। सबसे पहले आपने चिकन को मैरिनेट करना है। एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए, आधा चम्मच आपने हल्दी पाउडर डालना है, एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कीजिए, इससे pulao में एक अच्छा कलर आएगा। थोड़ा सा तीखा करने के लिए मैंने लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है। एक बड़ा चम्मच आपने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और इसके साथ में आप दही ऐड कीजिए। तो 150 ग्राम मैंने इसमें दही ऐड की है। अगर आपके पास दही कम हो तो 100 ग्राम भी आप इसमें डाल सकते हैं। अच्छी तरह से चिकन को मिर्च मसालों के साथ मिक्स कर लीजिए और इसी मैरिनेशन में 20 से 25 मिनट तक आपने चिकन को छोड़ देना है। टाइम है तो एक घंटे तक भी आप इसको छोड़ सकते हैं मैरिनेशन के अंदर, ताकि चिकन के अंदर तक मिर्च मसालों का अच्छा टेस्ट चला जाए। और इसके बाद आपको चावल चाहिए होंगे तो एक किलो चिकन लिया आपने तो एक किलो ही चावलों का यूज़ आप कर सकते हैं pulao बनाने के लिए। अगर आप कम क्वान्टिटी में बनाना चाहते हैं तो चिकन एक किलो ले लीजिए, सात सौ ग्राम चावल भी आप डाल सकते हैं। अब आपने चावलों को अच्छी तरह से धो लेना है, कम से कम दो से तीन पानी से धो लीजिए ताकि चावलों के बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो, एक्स्ट्रा स्टार्च लगा हो, वो पूरी तरह से निकल जाए। अगर चावलों को अच्छे से धो के बनाएंगे आपका pulao एकदम खिला खिला बनेगा, इसमें स्टार्च रह जाएगा तो चावल ना चिपक जाते हैं। इसके बाद चावलों को आपने 25 से 30 मिनट तक पानी में भिगो के रखना है। तब तक pulao का मसाला बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक लगन ली है, उसमें चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। आप ऑयल की जगह घी का यूज़ भी कर सकते हैं pulao बनाने के लिए। और इसके बाद आपने थोड़े से खड़े मसाले ऐड करने हैं। एक से दो तेज़पत्ता ऐड कीजिए, दो आपने बड़ी इलायची ऐड करनी है, दो छोटी इलायची मैंने इसमें ऐड की है और पाँच से छः आपने लौंग ऐड करने हैं, लौंग से अच्छा फ्लेवर आता है। दस से बारह मैंने इसमें काली मिर्च ऐड की है, दो टुकड़े आप इसमें जावित्री ऐड कीजिए और दो स्टिक आपने इसमें दालचीनी की ऐड करनी है। खड़े मसालों के साथ मिक्स करके आप pulao बनाएंगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। तो मसाले देखिए हल्के से गर्म हो चुके हैं। एक छोटा चम्मच आप इसमें शाही जीरा ऐड कीजिए और जीरे को हल्का सा आपने चटकने देना है। दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे जिनको लंबा लंबा काट लिया है। ये देखिए इस तरह से प्याज को काट लेना है। फिर हम इसमें प्याज भी ऐड कर देते हैं। अब गैस की फ्लेम आपने ना हाई करनी है और हाई फ्लेम में अपने प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर जो है लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है। ज़्यादा प्याज टमाटर का आपने यूज़ नहीं करना है pulao बनाने के लिए। ज़्यादा प्याज टमाटर डालेंगे तो pulao ना चिपका चिपका बनता है, खिला खिला नहीं बनता है। देखिए प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। एक बड़ा चम्मच मैंने पेस्ट का ना चिकन को मैरिनेट करने में भी डाला था, एक बड़ा चम्मच आप यहाँ पे भी यूज़ कीजिए, अच्छा फ्लेवर आएगा pulao में। तो यहाँ पे देखिए प्याज का कलर एकदम लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आप इसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर दीजिए। तो तीन मैंने यहाँ पे टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के, उनको ना मोटा मोटा काट के डाल दिया है। ज़्यादा बारीक काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि जब हम मसालों के साथ चिकन की भुनाई करते हैं टमाटर पूरी तरह से गल जाते हैं।
और ये देखिए टमाटर हमारे यहाँ पे सॉफ्ट हो चुके हैं, गल चुके हैं। थोड़े से मसाले यूज़ कीजिए। आधा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है, एक छोटा चम्मच kashmiri mirch powder ऐड कर दीजिए, एक चम्मच धनिया पाउडर आपने इसमें ऐड करना है, आधा चम्मच जीरा पाउडर ऐड कीजिए, कच्चा जीरा पाउडर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। थोड़ी सी आपने इसमें कसूरी मेथी ऐड करनी है और एक छोटा चम्मच आप इसमें garam masala powder ऐड कीजिए। मैंने यहाँ पे होममेड garam masala powder का यूज़ किया है। अगर आप सीखना चाहते हैं घर पर गरम मसाला कैसे बनाएं, रेसिपी चैनल के ऊपर अपलोड है, आप देख सकते हैं। और मसालों को अच्छी तरह से टमाटरों के साथ पका लीजिए। इसके बाद आपने इसमें मैरिनेट किया हुआ chicken ऐड कर देना है और हल्का सा बॉल में मैरिनेशन चिपकी हुई रह जाएगी, हल्का सा पानी डालिए और इस मैरिनेशन को भी डाल दीजिए। अब आपने गैस की फ्लेम ना कम से कम दो से तीन मिनट के लिए हाई रखनी है ताकि chicken जो अच्छी तरह से गर्म हो जाए। और यहाँ पे ना दो से तीन मिनट कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है। तो ये देखिए chicken अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इसका गैस की फ्लेम आप मीडियम कर दीजिए। फिर आपने थोड़ा सा इसमें ना बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। थोड़ा सा आप इसमें fresh mint ऐड कीजिए। हैदराबादी pulao में मिंट और धनिया और हरी मिर्च का यूज़ किया जाता है। पाँच से छः आप इसमें हरी मिर्च ऐड कीजिए और इनको भी अच्छी तरह से chicken के साथ आपने मिक्स कर लेना है। अब आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम ही रखनी है। कम से कम बारह से पंद्रह मिनट तक आपने chicken को ना इसी तरह से पका लेना है। पानी का यूज़ नहीं करना है। जो chicken के अंदर मॉइस्चर है और जो हमने इसमें मैरिनेशन का यूज़ किया है उसी के साथ भून के आपने chicken को पकाना है। तो ऊपर से कवर कर देते हैं। कम से कम दस से बारह मिनट तक इसी तरह से पकने दीजिए। देखिए बारह मिनट तक मैंने chicken को पका लिया है। इससे पहले हमने दो से तीन मिनट तक chicken को हाई फ्लेम में पकाया था और देख सकते हैं chicken जो है यहाँ पे साठ से सत्तर परसेंट तक पक चुका है और chicken ने बोन को छोड़ना भी शुरू कर दिया है। अब इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। अब पानी कितना डालना है, पानी का मेन मेजरमेंट होता है। ऐसे दो बाउल भर के मैंने चावल के लिए थे तो चार बाउल आप इसमें पानी के ऐड कर दीजिए। तो एक कप अगर आप राइस लेते हैं, दो कप आपने पानी का यूज़ करना होता है, तभी चावलों में एक अच्छी लेंथ आती है, तभी चावल अच्छे नरम मुलायम बनते हैं। अच्छी तरह से पानी को भी मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है ताकि जल्दी से पानी में बॉयल आ जाए। आप गर्म पानी का यूज़ भी कर सकते हैं यहाँ पे। और ये देखिए इसमें नमक भी आपने ऐड करना है। एक चम्मच मैंने chicken की मैरिनेशन में नमक का यूज़ किया था, डेढ़ छोटा चम्मच मैंने नमक का इसमें और ऐड कर दिया है। नमक बराबर होना चाहिए pulao में, तभी अच्छा टेस्ट आता है। अगर pulao फीका फीका रहेगा, नमक बराबर नहीं होगा तो खाने में अच्छा टेस्ट नहीं आता है। ये देखिए बॉयल आ चुका है। इसके बाद आपने इसमें चावल ऐड कर देने हैं। तो चावलों का पूरा पानी निकाल देना है आपने, पानी नहीं छोड़ना है इनके अंदर, नहीं तो pulao ना गीला हो जाएगा अगर आप इसमें पानी छोड़ देंगे। और सारे के सारे चावल मैंने देखिए डाल दिए हैं। अब इसके बाद आपने ना थोड़ा सा ऊपर से fresh mint ऐड करना है ताकि मिंट का एक अच्छा फ्लेवर आए pulao में। थोड़ा सा बारीक कटा मैंने हरा धनिया भी डाला है और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आपने ना दो से तीन मिनट तक हाई रखनी है क्योंकि चावल ठंडे हैं, इनको गर्म होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और ऊपर से कवर कर दीजिए तो कम से कम दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में पका लीजिए। टाइम भी दिखा देता हूँ कितने टाइम तक हमने pulao को पकाना है।
यहाँ पे सात बज के सैंतालीस मिनट हुए हैं। दो मिनट तक मैंने pulao को हाई फ्लेम में पकाया है और दो मिनट तक मैंने pulao को मीडियम फ्लेम में पकाया है। इसके बाद ना ऊपर से ढक्कन हटा देते हैं और ढक्कन हटाने के बाद आपने ना एक बार जो राइस है उनको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, क्योंकि जो मैंने इसमें हरी मिर्च, हरा धनिया वगैरह डाला है वो अच्छी तरह से और चिकन जो है चावलों के साथ मिक्स हो जाए, नहीं तो ये एक ही जगह इकट्ठा हो जाता है। अब चार मिनट के बाद आपने pulao में ना दम लगा देना है। आटा है आपके पास गूंदा हुआ तो आटे से ऊपर से लगन को पूरा कवर कर दीजिए। आटा नहीं है, फॉइल पेपर होगा तो आप फॉइल पेपर से भी इसको कवर कर सकते हैं। ये देखिए मेरे पास फॉइल पेपर है, एक साइड से मैंने कवर कर दिया है, हल्का सा पानी स्प्रिंकल करते हैं, दूसरी साइड से इसको अच्छी तरह से कवर कर देते हैं। पानी स्प्रिंकल करने से क्या होता है, फॉइल पेपर ना अच्छी तरह से चिपक जाता है, स्टीम जो है बाहर नहीं निकलती है। अब आपने ऊपर ना ढक्कन रख देना है, थोड़ा सा वेट रख दीजिए ताकि स्टीम बाहर ना निकले। कितनी देर आपने pulao को पकाना है, 10 से 12 मिनट तक आपने pulao को ना लो फ्लेम में पकने देना है। ज़्यादा तेज़ गैस नहीं रखनी है, नहीं तो pulao नीचे से जल सकता है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने 10 मिनट तक लो फ्लेम में pulao को पका लिया है। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। आठ मिनट तक आपने ना ऊपर से ढक्कन नहीं हटाना है। कम से कम आठ मिनट के बाद आप इसका ढक्कन हटाइए, फॉइल पेपर हटाइए। और एक बात बता देता हूँ, आप जब भी pulao बनाते हैं, जिस भी बर्तन में बनाते हैं, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। अगर मोटा बर्तन नहीं है, आप जब दम लगाते हैं नीचे तवा रख लीजिए, उससे आपका pulao ना नीचे से जलता नहीं है। और इसके बाद आपने एक से दो छोटे चम्मच ऊपर से घी के डाल देने हैं और इसके pulao को पलटे की सहायता से इस तरह से पलटी कर लीजिए। साइडों से पलटी करना शुरू करना है। इससे क्या होता है, बीच में पलटा चलाते हैं ना तो चावल टूट जाते हैं, क्योंकि चावल गर्म होते हैं, नरम होते हैं। आप साइड से पलटी करना शुरू करेंगे, चावल अच्छे खिले खिले हो जाते हैं। इसको आप ना रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.